अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है फ़िज़ा अब्दुल मनान। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। Gohar Publishers में आप सबको खुश आमदीद। हमारा मोटो है redefining the geography of education through digital resources for conceptual learning और हमारी किताब का नाम है Gohar Grace Urdu Prep 5 plus। जी बच्चों, सफ़ा नंबर 29 पे हम शुरू करने जा रहे हैं ज़ाल का हर्फ़ इल्लत से जोड़। पहले हमने दाल का करवाया, डाल का करवाया, अब हम करवाने जा रहे हैं ज़ाल का हर्फ़ इल्लत से जोड़। लेकिन उससे पहले हमारे पास कुछ हदायत हैं जो साजा के लिए हैं, और वो हदायत ये हैं, बच्चों को ज़ाल से शुरू होने वाले अल्फाज और इनके जुमलों में इस्तेमाल की मज़ीद मश्क करवाएं। जी अब हम बढ़ते हैं अपने सबक की तरफ जो कि है ज़ाल का हर्फ़ इल्लत से जोड़। यहाँ पे हमारे पास मौजूद है ज़ाल अलिफ ज़ा या फिर ज़ आ ज़, ज़ाल वाव ज़ो या फिर ज़ ओ ज़ो, ज़ाल छोटी है ज़ी या फिर ज़ ई ज़ी, और आखिर में हमारे पास मौजूद है ज़ाल बड़ी ज़े या फिर ज़ ए ज़े। बढ़ते हैं आगे, अल्फाज पढ़ें। हमें क्या करना है, यहाँ पे ज़ाल के साथ शुरू होने वाले अल्फाज पढ़ने हैं। चलें पढ़ाई शुरू करते हैं। पहले नंबर पे हमारे पास मौजूद है ज़ाल अलिफ ज़ा ते ज़ात, ज़ाल ज़ेर काफ रे कर ज़िक्र, ज़िबा ज़ाल बे हे ज़िबा, ज़ाल हे नून ज़हन, ज़ाल रे अलिफ रा ज़रा, ज़ाल वाव काफ ज़ो, ज़ाल ज़ेर ज़ी म हा ज़िमा, ज़ाल रे हे ज़रा, ज़ाल अलिफ ज़ा ते छोटी ती ज़ाती, ज़ाल अलिफ ज़ा काफ रे कर ज़ाकिर, ज़ाल हे ये नून ज़हीन, ज़ाल अलिफ ज़ा हमज़ा काफ हा ज़ायका, ज़ाल रे ज़र ये ऐन हा ज़रिया, ज़ाल हे अलिफ हा नून ते नत ज़हानत, ज़ाल खे ये रे हा ज़ख़ीरा, ज़ाल छोटी ज़ी अलिफ लाम हे जीम ज़िल हज। यहाँ पे हो गई हमारी अल्फाज की पढ़ाई मुकम्मल। बढ़ते हैं आगे, अल्फाज का जुमलों में इस्तेमाल। हमें क्या करना है, यहाँ पे अल्फाज का जुमलों में इस्तेमाल करना है। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारे पास मौजूद है कुछ अल्फाज, इनको हमने क्या करना है, इनका जुमलों में इस्तेमाल करना है। सबसे पहले हमारे पास मौजूद है ज़िक्र। अल्लाह का ज़िक्र करो, अल्लाह का ज़िक्र करो। ज़हीन, ज़ाकिर ज़हीन है। ज़िबा, उसने मुर्गी ज़िबा की। ज़ख़ीरा, ज़ख़ीरा मत करो।
जायका, सालन का जायका कैसा है? जी, यहाँ पे हमारा सफ़ा नंबर उनतीस हो जाता है मुकम्मल। अब हम बढ़ते हैं अपने सफ़ा नंबर तीस की तरफ, जहाँ पे ज़ाल की मश्क करवाई गई है। सबसे पहले हमें क्या करना है, मिसाल के मुताबिक दिए गए अल्फाज के तोड़ तलाश करें। सबसे पहले हमारे पास क्या मौजूद है, ज़ख़ीरा। जैसा कि आप देख सकते हैं ज़ख़ीरा को पहले ही हमने क्या कर दिया हुआ है, इसको दायरा लगा दिया हुआ है। हमें पता चल गया है कि ये वाले लफ्ज़ कौन से थे, सारे ज़ख़ीरा के लफ्ज़ थे। अब हम पढ़ते हैं आगे ज़ौक़। हमें क्या करना है, यहाँ पे ढूंढना है कि ज़ौक़ कहाँ लिखा हुआ है। यहाँ पे हमारे पास मौजूद है ज़ाल के बाद बे, यहाँ, लेकिन हमें तो ज़ाल के बाद वाव चाहिए। यहाँ पे भी हमारे पास ज़ाल के बाद ज़ाल मौजूद है, फिर से ज़ाल मौजूद है, यहाँ पे दोबारा से ज़ाल के बाद बे मौजूद है। हमें क्या करना है, ज़ाल वाव काफ को एक साथ ढूंढना है। ये देखें हमारे पास यहाँ पे मौजूद है ज़ाल वाव काफ एक साथ, तो अब हम इसको क्या कर देंगे, तलाश कर लिया हमने इसको। अब हम इसके गिर्द दायरा लगा देंगे इस तरह से, तो ये जो हो गया हमारा लफ्ज़ मुकम्मल ज़ौक़। अब हमने क्या ढूंढना है, ज़हीन ढूंढना है, जहाँ पे ज़ाल के बाद हो हे। यहाँ पे ज़ाल के बाद हे कहाँ पे आ रहा है, ज़ाल के बाद हे यहाँ पे अलिफ आ रहा है, यहाँ पे ज़ाल के बाद रे आ रहा है, इस वाली लाइन में ज़याल नहीं है। यहाँ पे ज़ाल के बाद अलिफ आ रहा है, फिर ज़ाल के बाद रे आ रहा है। हमें क्या ढूंढना है, ज़ाल, ये मिल गया आखिर वाली लाइन पे जो कि है ज़ाल हे ये नून। हम इसको क्या कर देंगे, इस तरह से दायरा लगा देंगे और ये हो जाएगा ज़हीन मुकम्मल। आगे हमने क्या ढूंढना था, ज़िबा, और ये देखिए हमारे पास यहाँ पे मौजूद है ज़ाल बे हे ज़िबा। अब हम इसको भी क्या कर देंगे, इस तरह से दायरा लगा देंगे। आगे हमारे पास मौजूद है ज़रात, ज़ाल रे ज़र रे अलिफ रा ते ज़रात। तो यहाँ पे हमारे पास मौजूद है ज़रात, ज़ाल रे रे अलिफ ते ज़रात। आपको पता है जहाँ ऊपर शद लगी हो इस लफ्ज़ को हम दो बार पढ़ते हैं, जैसा कि ज़े रे ज़र और फिर रे को दोबारा से अलिफ के साथ पढ़ेंगे, ज़े रे ज़र रे अलिफ रा ते ज़रात। तो ये क्या हो जाएगा, ज़र रात, ज़रात, इस तरह से मुकम्मल हो जाएगा। इसके बाद हमारे पास मौजूद है ज़ाती, ज़ाल अलिफ ज़ा ते छोटी ए ती ज़ाती। ये देखें ज़ाल अलिफ ते छोटी ए ती ज़ाती, इस तरह से ज़ाती मुकम्मल हो जाएगा हमारा। इसके बाद हमारे पास मौजूद है जायका। जायका हमने कहाँ ढूंढ लिया, यहाँ पे ज़ाल अलिफ हमज़ा काफ है जायका। इसके बाद हमारे पास मौजूद है ज़ात। ज़ात कहाँ पे लिखा हुआ है, ज़ात लिखा हुआ है, ये रहा ज़ाल अलिफ और ते, ज़ाल अलिफ और ते को मिला के क्या हो जाएगा, ज़ाल अलिफ ज़ा ते ज़ात। आखिर में हमारे पास मौजूद है ज़र्रा। ज़र्रा ज़ाल रे ज़र, इसके ऊपर फिर से शद है तो इसको हम कितनी बार पढ़ेंगे, दो बार पढ़ेंगे। ज़ाल रे ज़र रे ह ज़र्रा। तो यहाँ पे हमारे पास मौजूद है ज़ाल रे ज़र रे हे ज़र्रा।
इस तरह से हमारी मुकम्मल हो जाती है पहली वाली मश्क। जैसा कि आप देख सकते हैं, मिसाल के मुताबिक दिए अल्फाज को तोड़कर तलाश करें। हमने क्या कर लिया, अल्फाज को तोड़कर तलाश कर लिया। बढ़ते हैं आगे, हमें क्या बनाना है, यहाँ पे जुमले बनाकर लिखें। हमें क्या करना है, जुमले बनाकर लिखना है। यहाँ पे चार अल्फाज हमें दिए गए हैं, जिसमें सबसे पहले है ज़हीन। यहाँ पे हम लिखेंगे अली ज़हीन, अली ज़हीन लड़का है, और आखिर में क्या आएगा, ख़त्मा। इसके बाद मौजूद है ज़ख़ीरा। ज़ख़ीरा का जुमला हम बनाएंगे, ज़ख़ीरा, खे का नुक्ता, ये के दो नुक्ते और ऊपर हे, ज़ख़ीरा मत, मीम ते मत, काफ रे वाव, ज़ख़ीरा मत करो। जायका, जायका यहाँ पे लिखेंगे हम सालन, सीन अलिफ सा लाम नून लान सालन, काफ अलिफ का, सालन का जायका कैसा, काफ ये सीन अलिफ सा कैसा है। यहाँ पे हम सवाल पूछ रहे हैं तो आखिर में ख़त्मे की जगह हम क्या लगाएंगे, सवालिया निशान। सालन का जायका कैसा है। आखिर में हमारे पास मौजूद है ज़िक्र। ज़िक्र में हम क्या लिखेंगे, अल्लाह का ज़िक्र करो, अल्लाह का ज़िक्र करो, और आखिर में आ जाएगा ख़त्मा। जी बच्चों, उम्मीद करती हूँ कि आपको ज़ाल की मश्क समझ में आ गई होंगी। आपको पता चल गया होगा जुमले कैसे बनाने हैं और जुमलों को अलग अलग तोड़ के कैसे लिखना है और तलाश करके कैसे लिखना है। किसी बड़े की रहनुमाई के साथ इसको दोहराते रहें ताकि रवानी बनी रहे। अगली वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।